भारतीय बाज़ार में HYBRID CARS की काफ़ी डिमांड बढ़ती जा रही है, क्योंकि इस फीचर की वजह से आपको कार में जो फ्यूल एफिशिएंसी है वो बहुत ही अच्छी देखने को मिल जाती है। और आज हम ऐसे ही नौ upcoming HYBRID CARS की बात करने वाले हैं जो भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है रेनॉल्ट डस्टर। डस्टर एक फाइव सीटर SUV है जिसको भारतीय बाज़ार में बहुत पसंद किया जाता है और बहुत ही जल्दी ये कार लॉन्च होने वाली है। इसकी प्राइसिंग चालू होगी नौ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार में जो लुक्स है वो आपको बहुत ही बेहतरीन मिल जाता है, देखने में कार बहुत ही स्टाइलिश, स्पोर्टी और मस्कुलर लगती है। बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स की, तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स मिलते हैं। 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें दिया जाएगा। इंजन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलेंगे। पहला आपको मिलेगा 1.2 लीटर का टर्बो पेट्रोल और दूसरा आपको दिया जाएगा 1.5 लीटर का HYBRID petrol engine. 5 speed के मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपके वाली कार दी जाती है। इसके इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 10 inch infotainment system, digital driver display, 360 degree camera, blind spot, climate control, leather upholstery seat, ये सारे फीचर्स आपको दिए जाते हैं। अब अगर बात करें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अगस्त 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है होंडा H R V. H R V एक फाइव सीटर SUV है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 9 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी फ्यूचरिस्टिक टाइप का है, देखने में कार बहुत ही स्टाइलिश, प्रीमियम और लग्जरी लगती है। बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस कार में आपको इंजन दिया जाएगा 1.5 लीटर का स्मार्ट HYBRID पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इसके इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 8 इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसमें आपको वायरलेस एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टिविटी मिल जाएगी, digital driver display, 360 degree camera, dual zone climate control, heads up display, drive mode भी आपको यहाँ पर दिए जाएंगे। सेफ्टी के लिए 6 airbags, A B S, E B D, lane keep assist, ये सारे फीचर्स आपको दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जुलाई एंड में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है Toyota Corolla Cross. Corolla Cross एक प्रीमियम फाइव सीटर SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 21 लाख रुपीस के अंदर में मिल जाएगा। ये जो कार है इसका जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो काफ़ी स्टाइलिश और प्रीमियम है, देखने में कार बहुत ही खूबसूरत लगती है। बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस कार में आपको इंजन दिया जाता है 1.8 लीटर का HYBRID पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 140 bhp की पावर और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। सिक्स स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के वाली कार दी जाती है। 17 इंचेस के अलॉय व्हील्स आपको यहाँ पर दिए जाएंगे और 195 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 8 inch infotainment system, steering wheel mounted controls, digital driver display, dual zone climate control, safety के लिए 6 airbags, ABS, EBD, blind spot monitoring, engine start stop button, ये सारे फीचर्स आपको दिए जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जुलाई 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है फोर्ड क्यूगा। जी हाँ दोस्तों, फोर्ड कंपनी वापसी भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है और ये लोग अपनी एक फाइव सीटर क्रॉसओवर एसयूवी को लॉन्च करने वाले हैं जिसका नाम है क्यूगा। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी नौ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी स्टाइलिश और प्रीमियम है, देखने में कार बहुत ही स्पोर्टी लगती है। बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस कार में आपको इंजन मिलेगा 1.5 लीटर का स्मार्ट HYBRID पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। बात करते हैं इस कार के इंटीरियर से तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 8 inch infotainment system, TFT driver display, dual zone climate control, auto AC, ADAS system भी आपको यहाँ पर ऑफर किया जाएगा, पैनोरामिक सनरूफ, ये सारे फीचर्स आपको दिए जाते हैं। अब अगर बात करें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो अगस्त 2024 में ये कार कंफर्म इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है सुजुकी एस क्रॉस। एस क्रॉस एक फाइव सीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी आठ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन चौदह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। तो जिनकी फैमिली छोटी और जिनका बजट कम है उनके लिए एक बहुत ही शानदार एसयूवी सुजुकी कंपनी लेकर आने वाली है। इस कार का जो लुक्स एंड डिज़ाइन है वो बहुत ही शानदार है, देखने में कार बहुत बढ़िया लगती है। इलेक्ट्रिकल्स की जो विजिबिलिटी, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की प्रोवाइड की जाती है। इस कार में आपको दिया जाएगा 1.5 लीटर का माइल्ड HYBRID पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। बात करते हैं इस कार के इंटीरियर से तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया सेवन इंच इंफोटेनमेंट सिस्टम, जिसमें आपको वायरलेस एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टिविटी मिल जाएगी, dual zone climate control, heads up display, three sixty degree camera, safety के लिए six airbags, A B S, E B D, ये सारे फीचर्स आपको दिए जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जुलाई 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है जीप एवेंजर। एवेंजर एक फाइव सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी दस लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन सत्रह लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो सिंपल और डिसेंट है, लेकिन फिर भी ये कार देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है।
बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको LED projector headlamp, LED DRL, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस कार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलेंगे, पहला आपको मिलेगा 1.5 लीटर का टर्बो पेट्रोल और दूसरा आपको दिया जाएगा 1.5 लीटर का smart hybrid petrol engine. Six speed के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के वाली कार दी जाएगी। बात करते हैं इसके इंटीरियर से, तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 10.25 inch infotainment system, TFT driver display, dual zone climate control, heads up display, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, lane keep assist, ये सारे फीचर्स आपको दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो अगस्त 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है Honda City next generation. Honda City का नया वर्जन आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाला है। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 21 लाख रुपीस के अंदर में मिल जाएगा। अब इस कार में आपको कम्प्लीटली नया डिज़ाइन मिलेगा। देखने में कार और भी स्पोर्टी, एजी और मस्कुलर लगने वाली है। इसके इलेक्ट्रिकल्स की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप मिलेगा। नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाएंगे। इस कार में आपको दिया जाएगा 1.5 लीटर का HYBRID पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करें तो इंटीरियर भी आपको यहाँ पर कम्प्लीटली नया मिलेगा। आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया eight inch infotainment system, digital driver display, auto AC, cruise control, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, lane keep assist, ये सारे फीचर्स आपको दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो अगस्त 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर एट पर आती है निसान रोग। रोग एक फाइव सीटर प्रीमियम suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 21 लाख रुपीस के अंदर में मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी बोल्ड अपीयरेंस देता है, देखने में कार बहुत ही क्लासी, एजी और स्पोर्टी लगती है। बात करते हैं इस कार के इलेक्ट्रिकल्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप मिलेगा, तो रात में आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इस कार में आपको इंजन दिया जाएगा 1.5 लीटर का टर्बो HYBRID इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। 195 mm की इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगी और यहाँ पर आपको 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स दिए जाएंगे। इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स है जैसे कि हो गया 10 inch infotainment system, TFT driver display, two zone climate control, leather upholstery steering wheel, steering wheel mounted controls, 360 degree camera, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, three drive modes, ये सारे फीचर्स आपको दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो अगस्त 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर नाइन पर आती है किया निरो। निरो एक फाइव सीटर प्रीमियम suv है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 17 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन है वो डिसेंट है, लेकिन डिसेंट लुक्स में भी ये कार देखने में बहुत ही स्टाइलिश लगती है। बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स की, तो फ्रंट में आपको LED headlights, LED DRL.
नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट बड़ी सी और आपको बल्ब इंडिकेटर्स दिए जाते हैं। इस कार में आपको दिया जाएगा 1.6 लीटर का माइल्ड HYBRID पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑफर किया जाएगा। इंटीरियर से बात करें तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं और जितने भी सेफ्टी फीचर्स हैं वो यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया ऑफर किए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो सितंबर 2024 में ये कार लॉन्च होने वाली है। बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि नौ HYBRID CARS में से कौन सी HYBRID कार आपको पसंद आई है और कौन सी HYBRID कार को आप अपनी फैमिली के लिए लेना पसंद करोगे। बाकी अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.